नमस्कार दर्शक मित्रों, आज के वीडियो में चर्चा करेंगे विश्व के सबसे बड़े सॉवरन वेल्थ फंड के बारे में। दोस्तों, Government Pension Fund Global विश्व का सबसे बड़ा सॉवरन वेल्थ मतलब कि गवर्नमेंट ओन फंड है। दोस्तों, अगर आप इंडियन स्टॉक मार्केट में निवेश करते हैं तो आपने कई सारी जो ब्लू चिप कंपनियां हैं उनके शेयर होल्डिंग में भी Government Pension Fund Global का नाम देखा होगा। दोस्तों, ये फंड विश्व के कई सारे कंट्री में, कई सारी कंपनी में अपना इन्वेस्टमेंट रखता है और विश्व का सबसे बड़ा, अगर आप देखें, असेट रखने वाला सॉवरन वेल्थ फंड है। दोस्तों, विश्व का जो एंटायर स्टॉक मार्केट है उसका single largest owner Government Pension Fund Global है, जिसके पास सबसे बड़ा असेट बेस है ग्लोबल स्टॉक मार्केट का। तो आज के वीडियो में चर्चा करेंगे Government Pension Fund Global के बारे में, कैसे ये फंड शुरू हुआ, इस फंड का करंट साइज कितना बड़ा है, उसके बारे में वीडियो में जानकारी प्राप्त करेंगे। इसके साथ साथ ग्लोबली कहां-कहां ये फंड करंटली अपना इन्वेस्टमेंट रखता है, कौन-कौन सी कंपनी में फंड का इन्वेस्टमेंट है, उसके बारे में भी वीडियो में चर्चा करेंगे। इसके साथ साथ ये फंड इंडियन मार्केट में भी अपना बहुत ही बड़ा इन्वेस्टमेंट रखता है, तो उसके बारे में भी वीडियो में चर्चा करेंगे, कौन-कौन सी इंडियन कंपनी में इस फंड का निवेश है, उसके बारे में वीडियो के अंत में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो आप सभी से अनुरोध रहेगा, एक इंटरेस्टिंग वीडियो है तो अंत तक जरूर देखिएगा और ज्यादा से ज्यादा इन्वेस्टर तक इस वीडियो को जरूर आप शेयर कीजिएगा। दोस्तों, Government Pension Fund Global ये नॉर्वे का फंड है। नॉर्वे का जो सेंट्रल बैंक है वो इस फंड को करंटली मैनेज करता है। ये नॉर्वे का है तो ये यूरोप का एक छोटा सा कंट्री है, यूरोप के उत्तरी भाग में आने वाला बहुत ही छोटा कंट्री है नॉर्वे। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, ये जो ग्रीन कलर का डॉट है वो नॉर्वे है और बहुत ही छोटी साइज का कंट्री है और उस कंट्री के पास है Government Pension Fund Global, जो विश्व का सबसे बड़ा सॉवरन वेल्थ फंड है। दोस्तों, जो व्यक्ति नॉर्वे में पैदा होता है, जो नॉर्वे का सिटीजन है, वो ऑलरेडी करोड़पति है, इतना बड़ा ये फंड है। और सिर्फ नॉर्वे का अगर आप देखें पॉपुलेशन सिर्फ 55 लाख से कम है। तो अगर आप देखें अहमदाबाद से भी छोटी साइज का ये कंट्री विश्व का सबसे बड़ा पेंशन फंड ओन करता है। तो चर्चा करते हैं Government Pension Fund Global के बारे में। दोस्तों, Government Pension Fund Global तकरीबन करंटली 1400 बिलियन यूएसडी का असेट रखता है, जो इस फंड को विश्व का सबसे बड़ा सॉवरन वेल्थ फंड बनाता है। तकरीबन 70 कंट्री में ये फंड अपना इन्वेस्टमेंट रखता है। ग्यारह सौ, ग्यारह हजार पाँच सौ अलग-अलग इन्वेस्टमेंट इंस्ट्रूमेंट में ये फंड अपना निवेश करता है, जिसमें equity, fix income, real estate जैसे अलग-अलग सेगमेंट में फंड अपना डाइवर्सिफिकेशन रखता है। इक्विटी सेगमेंट में तकरीबन 72% फंड करंटली अपना असेट रखता है। तकरीबन वहां पे अगर आप देखें तो 1 ट्रिलियन से ऊपर साइज का फंड का इक्विटी साइज है। उसके बाद फिक्स इनकम में भी 25% का एलोकेशन फंड ने करंटली दिया हुआ है। 50 कंट्री में ये फंड फिक्स इनकम में भी निवेश करता है, 65 कंट्री में इक्विटी। इसके अलावा कई सारे अगर आप देखें रियल एस्टेट भी ये फंड ओन करता है। 14 कंट्री के अंदर तकरीबन 880 जितनी प्रॉपर्टी ये फंड ओन करता है, जिस जो इस फंड के पोर्टफोलियो का तकरीबन 2.5% है। तो एक बहुत ही डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो रखने वाला ये एक सॉवरन वेल्थ फंड है। कैसे ये फंड शुरू हुआ है उसके बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं।
तो दोस्तों नॉर्वे जैसे कि आपने देखा ये एक बहुत ही छोटा कंट्री है और तकरीबन 70 के दशक में नॉर्वे ने अपने अगर आप देखें सी सेगमेंट के अंदर अगर आप देखें विश्व का सबसे बड़ा ऑयल फील्ड डिस्कवर किया और वहां से फिर ऑयल का उनका जर्नी स्टार्ट हुआ और ऑयल से उनको बहुत ही ज़्यादा इनकम आनी शुरू हुई और उसके माध्यम से शुरू हुआ नॉर्वे का ये oil fund. इसको oil fund भी पहले कहा जाता था, उसके बाद फंड को officially Government Pension Fund Global का नाम दिया गया। दोस्तों क्योंकि ऑयल एक वॉलेटाइल कमोडिटी है और कोई भी कंट्री अपने पूरे के पूरे इकोनॉमी को ऑयल पे डिपेंड नहीं कर सकती है और इसी को अगर आप ध्यान में रख के नॉर्वे की जो गवर्नमेंट है उसने इस फंड की शुरुआत की कि जो भी उनको ऑयल से इनकम आती है उसको वो अलग-अलग अगर आप देखें इंस्ट्रूमेंट में इक्विटी में निवेश करेंगे ताकि लंबे अवधि में कंट्री प्रॉस्पर कर सके। दोस्तों नॉर्वे करंटली अगर आप देखें विश्व का चौथा सबसे बड़ा पर कैपिटा इनकम रखने वाला देश है। हाईएस्ट ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स इस देश का है और बहुत ही छोटी पॉपुलेशन है। दोस्तों इस फंड का मेन एम है कि जो उनका लॉन्ग टर्म नॉर्वे का इकोनॉमी है उसको safeguard करना, क्योंकि ऑयल में आगे जाके कैसे उसका फ्यूचर रहेगा वो अनडिफाइंड है। तो इसलिए ये फंड कंटिन्यूअसली ग्लोबल इक्विटी में अपना निवेश करता है और ऑयल से अपने इकोनॉमी को फ्यूचर में भी वो सर्वाइव कर पाएगा। दोस्तों जैसे कि हमने चर्चा की, ये फंड विश्व का सबसे बड़ा इक्विटी ओनर फंड है। तकरीबन ग्लोबल जो लिस्टेड इक्विटी मार्केट है उसका 1.5% ये फंड ओन करता है, जो विश्व का सबसे बड़ा है। और जैसे कि हमने चाहा कि दिसंबर 21 के एंड तक अगर आप देखें 72% इक्विटी में अलोकेशन फंड ने दिया है। डेटा के हिसाब से 1400 अगर आप देखें फंड का साइज है 1400 यूएसडी बिलियन का, तकरीबन 25% फिक्स इनकम में है और 2.5% जितना अनलिस्टेड रियल एस्टेट सेगमेंट में ये फंड अपना निवेश करता है। 9338 लिस्टेड कंपनी में फंड अपना निवेश रखता है तकरीबन 70 कंट्रीज के अंदर। टोटल असेट वर्थ है फंड का तकरीबन 1,40,000 करोड़ के आसपास का, जो इंडियन रुपीस में तकरीबन 106 लाख करोड़ के आसपास का आता है। और दोस्तों नॉर्वे का पॉपुलेशन तकरीबन 54 लाख का है। उस हिसाब से हर एक नॉर्वे जो सिटीजन है उसका नेटवर्थ बनता है इस फंड के अंदर तकरीबन 2 करोड़ के आसपास का। तो अगर कोई व्यक्ति नॉर्वे में जन्म लेता है तो ऑलरेडी करोड़पति बन के ही वो जमता है। चर्चा करते हैं Government Pension Fund Global के ग्लोबल इन्वेस्टमेंट के बारे में। दोस्तों सबसे पहले तो फंड की वैल्यू के बारे में चर्चा करें तो तकरीबन अगर आप देखें 1998 से ये फंड शुरू हुआ था। उस समय पे फंड का असेट साइज था तकरीबन 23 यूएसडी बिलियन का और आज इस फंड का टोटल असेट साइज है तकरीबन 1400 यूएसडी बिलियन डॉलर का। दोस्तों कहां कहां फंड ने निवेश किया है, टॉप कंपनियां कौन सी है लिस्टेड सेगमेंट में, उसके बारे में जानकारी प्राप्त करें तो एप्पल इनका सबसे बड़ा करंटली पोर्टफोलियो होल्डिंग है। एप्पल में फंड तकरीबन 2460 करोड़ यूएसडी इन्वेस्टमेंट रखता है। एप्पल का 0.8% शेयर होल्डिंग इस फंड के पास है। उसके बाद माइक्रोसॉफ्ट का भी तकरीबन 1% हिस्सा फंड के पास है। अल्फाबेट मतलब कि गूगल का भी तकरीबन 0.8% फंड के पास इन्वेस्टमेंट है। 1600 करोड़ के आसपास का ये इन्वेस्टमेंट बनता है यूएसडी डॉलर का। अमेजोन, नेस्ले, इसके अलावा आप देखिए मेटा मतलब कि फेसबुक, ताइवान सेमीकंडक्टर, इसके अलावा Tesla, Roche holding, ASML holding, Nvidia जैसी बड़ी बड़ी दिग्गज जो ग्लोबल जायंट कंपनियां हैं उसमें भी ये फंड अपना बड़ा स्टेक रखता है और वहां से अगर आप देखें फ्यूचर में भी फंड को अच्छा खासा इनकम मिलता रहेगा एज अ डिविडेंड के माध्यम से। और अगर आप देखें कई सारे कंट्री में फंड अपना इन्वेस्टमेंट रखता है। कंट्री वाइज एलोकेशन देखें तो यूएस में सबसे ज़्यादा एलोकेशन है, तकरीबन 42% फंड का असेट यूएस में invested है, जिसमें अगर आप देखें 31% इक्विटी है। इसके अलावा फिक्स इनकम में भी यूएस के कई सारे बॉन्ड में फंड अपना इन्वेस्टमेंट रखता है 11% के आसपास का, और अनरियलिस्टेड रियल एस्टेट में भी तकरीबन 1.2% का इन्वेस्टमेंट ये फंड रखता है। उसके बाद जापान में भी तकरीबन फंड के पास 8.4 का एलोकेशन है, यूके में तकरीबन 6.9 का, जर्मनी में 5, फ्रांस में तकरीबन 5, स्विट्जरलैंड में 3.7, कनाडा में 2.9% का एलोकेशन फंड रखता है अपने टोटल असेट का। नेदरलैंड, चाइना, ऑस्ट्रेलिया जैसी कंट्री में भी फंड अपना बड़ा एलोकेशन रखता है। इंडिया में बहुत बड़ा एलोकेशन नहीं है। इंडिया में अगर आप देखें फंड के टोटल असेट का 1% नीचे का एलोकेशन फंड का है। तो अब चर्चा करते हैं इंडिया में कहां कहां ये फंड अपना इन्वेस्टमेंट रखता है। दोस्तों जब हम चर्चा करते हैं एफआई के बारे में, इंडिया में एफआई बेच रहे हैं तो एफआईआई इस फंड को आप कंसिडर कर सकते हैं क्योंकि ये एक फॉरेन फंड है जो इंडियन इक्विटी में निवेश करता है। भारत की कई सारी बड़ी बड़ी कंपनी में फंड अपना इन्वेस्टमेंट रखता है। रिलायंस इंडस्ट्री में फंड के पास तकरीबन दस हज़ार करोड़ इंडियन रुपीस में हमने ये कन्वर्ट किया है। दिसंबर का ये डेटा है, दिसंबर 2021 का, तो करंटली ये थोड़ा बहुत ऊपर नीचे रहेगा। अगर आपको डिटेल में जानकारी प्राप्त करनी है इस फंड के टोटल इन्वेस्टमेंट के बारे में, कहां कहां कौन कौन सी कंपनी में, इंडियन कंपनी में फंड ने निवेश किया है, तो पूरा का पूरा जो फंड का 9000 कंपनी का इन्वेस्टमेंट है वो डेटा आपको इस फंड के वेबसाइट पे मिल जाएगा, जिसकी लिंक हमने आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड की है। इंडियन इक्विटी के बारे में चर्चा करें, रिलायंस में सबसे बड़ा इन्वेस्टमेंट है 0.67% रिलायंस का ओनरशिप इस फंड के पास है। इन्फोसिस में तकरीबन 8,800 करोड़ का इन्वेस्टमेंट है। एचडीएफसी लिमिटेड में तकरीबन 4,950 करोड़ का इन्वेस्टमेंट है। आईसीआईसीआई बैंक में 4,000 करोड़ का, भारती एयरटेल में 3,600 करोड़, टीसीएस में 3,100 करोड़, एक्सिस बैंक में 3,100 करोड़, टेक महिंद्रा में 2,500 करोड़, Wipro, SBI, HCL Tech, L and T, Havells, तो कई सारी इंडियन लार्ज कैप कंपनियां, मिड कैप कंपनियां और इवन स्मॉल कैप कंपनी में भी ये फंड अपना इन्वेस्टमेंट रखता है। दोस्तों टोटल तकरीबन three three seventy five Indian company में ये फंड अपना इन्वेस्टमेंट रखता है, तो एक बहुत ही बड़ा इन्वेस्टमेंट रखता है इंडियन कंपनियों के अंदर भी Government Pension Fund Global. और जो टोटल इस फंड का इंडियन इक्विटी में इन्वेस्टमेंट है, जिसकी दिसंबर 2021 तक वैल्यू बनती है एक लाख बाईस हज़ार करोड़ की। तो एक बहुत ही बड़ा, अगर आप देखिए भारत का जो म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री है उससे भी बड़ा इन्वेस्टमेंट ये रखता है। कई सारे जो टॉप म्यूचुअल फंड है उसकी कैटेगरी में इस फंड को आप रख सकते हैं। एक फंड है जो इतना बड़ा इन्वेस्टमेंट रखता है एक लाख बाईस हज़ार तीन सौ पच्चीस करोड़ का। तो जब भी ऐसे बड़े फंड इंडियन इक्विटी मार्केट में अपना अलोकेशन बढ़ाते हैं या कम करते हैं तो बहुत बड़ा इंपैक्ट हमारे मार्केट में भी पड़ता है। करंटली अगर आप देखें तो इंडियन इक्विटी मार्केट में कई सारे ग्लोबल फंड अपना सेलिंग कर रहे हैं, जिसमें ये फंड भी है जो थोड़ा बहुत इंडियन इक्विटी में से धीरे धीरे अपना सेलिंग कर रहा है। इसी के कारण आप देख रहे हैं कि कई सारे एफ I सेलिंग इसमें कम हो रहा है। सेलिंग के कारण इंडियन इक्विटी मार्केट थोड़ा बहुत सेलिंग प्रेशर देख रहा है, बट आगे जाके डेफिनेटली इंडियन इक्विटी मार्केट में भी बड़े बड़े सॉवरन फंड भी निवेश करेंगे और उसका फायदा इंडियन इक्विटी को मिलेगा। तो दोस्तों ये था Government Pension Fund Global, जो एक बहुत ही बड़ा एफ I I investor है इंडियन इक्विटी मार्केट के अंदर, और ऑयल के माध्यम से इस फंड ने इतना बड़ा अपना असेट क्रिएट किया है और वन ऑफ द लार्जेस्ट अगर आप देखें फंड है विश्व का सॉवरन वेल्थ फंड है। तो एक बहुत बड़ा ये भी अगर आप देखें अपने ध्यान में रखने वाला फंड है। और दूसरे भी कई सारे ऐसे फंड है दोस्तों मार्केट के अंदर। अबू धाबी इन्वेस्टमेंट अथॉरिटी जो अगर आप देखें दुबई का एक बहुत ही बड़ा फंड है, चाइना का भी एक बहुत बड़ा फंड है जो कई सारे इक्विटी में निवेश करता है, यूएस के भी कई सारे सॉवरन फंड है जो अलग-अलग मार्केट में निवेश करते हैं। तो दोस्तों आगे भी अगर आप ऐसे वीडियो देखना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट में बता सकते हैं, कोई भी ऐसे अनरिलेटेड वीडियो जो डायरेक्टली स्टॉक रिलेटेड नहीं हो पर डेफिनेटली जिनका इंपैक्ट इंडियन मार्केट पे होता हो, तो आप हमें कमेंट में ऐसे टॉपिक बताइए, कुछ ऐसे इंटरेस्टिंग टॉपिक जिसके बारे में हम आगे भी आपके लिए बेहतरीन वीडियो लेके आ सके। इसके साथ साथ दोस्तों आप सभी से यही अनुरोध रहेगा कि अगर आज का वीडियो आपको थोड़ा इंफॉर्मेटिव लगा हो तो इस वीडियो को लाइक दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ, दूसरे इन्वेस्टर के साथ आप हमारे इस वीडियो को शेयर कीजिए, चैनल को शेयर कीजिए। और अगर आपने अब तक investment mantra चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए ताकि जब भी नया वीडियो आए आपको नोटिफिकेशन मिल जाए।